मद्यप्रदिश के बुरानपुर शेहर में ब्रष्टाचार को लेकर क्यूर पोर्ट के साथ सेम चिवराज सेंग के पोस्टर लगाने वाले मामले में पुलिस ने आरोपी की पहचान कर ली है बताय जा रहे कि जिला अस्पताल गोटाले में 69 लाक रुपए का गबन करने वाले संदीप जाधाओ और दो अन्नी लोगों ने शेहर में यह पोस्टर लगवाए थे दरसल CCTV केमरे में पोस्टर लगाते हुए कुछ लोग कैद हुए हैं संदीप जिला अस्पताल गोटाले के मामले में जेल भी जा चुका है संवार को बुरानपुर शेहर में 50 प्रतिशत लाओ काम कराओ स्लोगन के साथ क्यूर कोड के पोस्टर लगे थे इसके बार कोड में मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान का फोटो लगा हुआ था भाजपा ने इसे विरोध्यों की साजिश बताते विए मुख्यमंत्री और भाजपा को बदनाम करने का प्रयास बताया था हाला कि कांग्रेस ने इस तरह के पोस्टर लगाने से इनकार करते वी कहा कि यह जनता का गुस्सा और आक्रोशे जो अब खुल कर सामने आ रहा है पोस्टर लगने के बाद अब भाजपा कांग्रेस के बीज राजनीतिक घमासान शुरू हो गया है लेकिन पोस्टर लगाने के मामले में सीसी टीवी केमरे में जो बाइट केद हुई है वा कांग्रेस के पिछडा वर्थ के पूर्वे जिला अध्यक्ष की निकली है पोस्टर लगाने के विरोध में बाजपा विरी प्रकोष्ट जिला संयोजग विवेक कास खेडिकर ने लिखित चिकायत की है इसके आधार पर कोतवाली पुलिस ने दारा 505 एक बह में केस दर्जी किया है CCTV फोटेज जाच के दोरान संदीप सहीद दो अन्य युवक नजर आए संदीप की गिरफतारी के लिए टीम प्रयास कर रही है टीम बारती नियूज कल संग्यान में आया था कि शहर के अंदर जो है वो अलग अलग जगा पर मानिय मुख्यमंती जी के नाम से अलग फोटो से गलसरत पोस्टर लगे हुए जिसके उपर से पास्व पाजे के अंतर मामला पंजिबत करके पुलिस ने इन्विस्टिकेशन स्टार्ट कर दी थी जिसमें आरोपी जो है वो चिंदित हो गया है एक आरोपी जिसका नाम संदीप जाधा करके है वो CCTV फूटेज में हमाजर CCTV कैमरा है उसके अंदर आया हुआ है और उसकी गाड़ी का नंबर भी सपस्ट्रूप से आ गया है पुलिस पार्टी उसको भेज़ दी गई है तदकाल आरोपी की गरफतार करके कार्यवाई भाई की जाए है क्या पहले भी कोई मामला है उसके अंदर साथ लाख रुपे का गबन करने का यारोप ही रहे चुका है और छे से साथ महने के लिए ये जेल भी जा चुका है